योगी सरकार में दूरोक्रेसी का पावर सेंटर अब बदल गया है। योगी पार्टू के इस दूसरे कायरकाल में फाच्वे महीने में जो बड़ा सबसे बड़ा फेर बदल हुआ सासन में उसमें संजे परसाद सबसे ताकत वर अफसर मन कर उभरे हैं। संजे परसाद मुख्यमंतरी के प्रमुक्षचिव थे लेकिन इस फेर बदल में जितनी ताकत उनको दी गई उससे ये साफ है कि अवनी सवस्थी जो अभी तक ब्यूरोक्रेसी का पावर सेंटर माने जाते थे अब वो सिफ्ट होकर संजे परसाद के पास आ गया है। संजे परसाद 1995 बैच के आईएस अफसर है। वो अभीहार के सीता मढ़ी के रहने वाले हैं और उनकी साधी उत्सर प्रदेश के फैजाबाद जिले में हुई है। आज की तारीक में योगी सरकार में उनकी हैसियत अब नंबर टू के अफसर की हो गई है। हाला कि उनका बैच 1995 अभी काफी जूनियर हैं लेकिन संजे परसाद के सितारे इस समय सीर्ज पर हैं। परमुक सचीव क्राय का पद मिलना कोई आसान काम नहीं है। लेकिन इस पद के साथ संजे परसाद के सामने कई चुनावतियां भी हैं। चुनावतियां इसलिए कि उनसे पहले जो सक्स यहां तक नसी था उसको अपने खुदा होने पर उतना ही यकी था। यह यूँ कह सकते हैं कि वो सरकार की आखनाक कान थे, उनको फ्री हैंड था, बेहग वो भरोसे मंद थे, वो जैसा चाहते थे उन्होंने चलाया। साड़े तीन साल से ज़्यादा वो उत्तर प्रदेश के अपर मुखि सच्यूग रहे रहे हैं। अब संजे परसाद एक उर्जावान और नौजवान अपसर हैं, उनको यह कमान मिली है। लेकिन कुछ तकनीकी बाते भी हैं उसके साथ। बात यह है कि संजे परसाद का जो बैच है उनसे पुलिस महकमे में ऊपर कई सारे अधिकारी हैं। इसी तरह अगर आप देखेंगे तो ADG LO भी परशान कुमार वो भी संजे परसाद से काफी सीनियर है। इतना ही नहीं फील्ड में जो अधिकारी तैनात है एडीजी रैंक में वो भी काफी सीनियर है ऐसे में वोसासन के अपसर जरूर है लेकित तालमेल बिठाने की एक चुनवती आती है जब आप पढ़ते हैं तो आप देखेंगे कि आगरा के जो एडीजी है राजीव कृष्ण अब आते हैं पुलिस कमिस्नर रेट पर कानपूर के जो पुलिस कमिस्नर है बीपी जोगड़न्ड वो एडीजी है में बैच के हैं लखनओ के जो पुलिस कमिस्नर है एस्बी सी रोट कर वह अन्ड़ी सो तिरानवे बैच के लिए यह सारे अधिकारी सीनियर हैं ब्यूरोक्रेसी में संजे परसाथ के बैच से तो यह नाम इसलिए बताया कि जब बात आएगी तालमेल की तो वहां पर यह सार में पर और औरमाली कईसे बढ़ेगा यह जिम्मिदारी संजय पर साथ परым लेकिन लोग यह मानते हैं इस संजय पर सार एक सुलव अपbruOTT ऐसे अप्सर हैं जो सरल्ता के साथ चीजों को निपनाना जानते हैं जो लोगों को मन से सुनते हैं परसंदता के साथ उनको वापस बेशतें तो SM योगी का जो भरोसा उनको मिला है और जो उनके पीछे ताकत है, वो हर चुनोती को पार कर जाएंगे, ऐसा लोग उम्मीद करते हैं, संजे परसाद जिन जिलों में डियम भी रहे हैं, वहाँ उन्होंने अपनी कारसाहिली से काफी छाब छोड़ी है, हर जिले में कुछ ऐसे लोग बना कर आए हैं, जो आज भी सफर में उनके साथ ह नहीं है, बेवहारिक्ता में कोई कमी नहीं है, उपलब्दता उनकी हमेशा है, तो यह माना जा रहा है कि अगर वो लंबा समय गुजारना चाहेंगे इस पत्पर, तो वो चल सकते हैं, उनकी और से उनके कारसाहिली को लेकर, कोई उनका सासन में ऐसा विरोधी नहीं है, जो उनकी जड़ खोदने की कोशिस करें, मीडिया के लिए भी वो बेहत फ्रेंडली रहें, वैसे कहा भी गया है, कि अगर जीतने कहीं हुना रखते हो, तो दिल जीतने का रखो, क्योंकि सारी दुनिया जीत कर सिकंदर भी खाली हाथ ही गया था,